हेलो, मैं अखिलेश द्विवेदी <clears throat> और कुछ कट ऑफ हम बता दे रहे हैं बहुत सारे को अलग अलग कोर्सेज़ के अलग अलग डेट के, उसको आप ध्यान रखिए और उसके बेसिस पे आप अपने काउंसलिंग के लिए चले जाइएगा। वैसे एलएलएम के लिए बहुत सारे बच्चे परेशान थे, तो एलएलएम के लिए लिखा है कि जो है सारे मतलब अनरिजर्व कैटेगरी 196 या उससे अधिक, ओबीसी 178 या उससे अधिक, एससी 164 या उससे अधिक और एसटी 96 या उससे अधिक, ये सारे लोगों को 2 दिसंबर को सुबह 8 से शाम 5 बजे तक अपना काउंसलिंग कराना है, ठीक है। ये UNIVERSITY के हिसाब से है, इलाहाबाद UNIVERSITY के हिसाब से, ठीक है। और इसके बाद जो है और जो आपको देखना है वो जो है 30 नवंबर की जो है वो सीएमपी में, सीएमपी का भी बता दे रहे हैं। 30 नवंबर का सीएमपी का है। बीए में जनरल कैटेगरी 110 या उससे अधिक और अनुसूचित जाति जनजाति के सभी अभ्यर्थियों को बुलाया गया है। और हाँ, इसी तरह से बीसीए में 70 या इससे अधिक प्राप्त करने वाले एससी एसटी को बुलाया गया है। बीएलएलबी में जो बुलाया गया है समान वर्ग 180 या इससे अधिक अंक पाने वाले को 1 दिसंबर को बुलाया गया है, ठीक, इनको 1 दिसंबर को बुलाया गया है बीएलएलबी में, सीएमपी को बता रहे हैं। और इसी दिन एसटी वर्ग के सभी को बुलाया गया है, ठीक है। तो एक ये हो गया। फिर जो है ये जो है ये सारी चीज़ें जो है निकली हुई हैं। इसी तरह से सीएमपी में 30 नवंबर को CUT OFF जो बताया गया है वो उन्होंने बोला है बीए में जो अनरिजर्व कैटेगरी 110 या उससे अधिक और एसटी के सभी लोग, बीसीए में अनरिजर्व कैटेगरी, अनरिजर्व कैटेगरी 70 या उससे अधिक एसटी के सभी लोग और बीएलएलबी में 180 या उससे अधिक के जो है सभी के अंक पाने वाले सभी विद्यार्थियों को बुलाया गया है, ठीक है। तो ये 30 नवंबर का CUT OFF है ये सारा दोनों कॉलेजेस का। और जो एलएलएम का बताया था वो तो बता ही दिया था आपको, उसमें डेट भी बता दी थी, ठीक है। <clears throat> अभी का जो है इतना है, इसके आगे जैसे ही हमको सूचना मिलेगी मैं आगे आपको बताऊंगा। Okay, thank you.